आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ digital literacy hand on exercise 3 का सोल्यूशन। इस एक्सरसाइज फाइल आपने यूटिलाइज करनी होगी एंड यहाँ पर हम अपने डिजायर टास्क को कंप्लीट करेंगे। सबसे पहला टास्क था हमारा कि आपने डेटा को इंटर करना है जो कि ए वन से लेके एफ इलेवन तक आपको दिया गया है एक्सेल शीट के अंदर। टाइम बचाने के लिए मैंने पहले से इस डेटा को लिख कर रख लिया है। एक सिंपल सा काम करूंगी, इसका स्क्रीनशॉट लूंगी एंड सबमिट करा दूंगी एम एस वर्ड की फाइल के अंदर। आपने एक्सेल पे टास्क करते जाना है और एम एस वर्ड की फाइल के अंदर इनको सबमिट कराना है। तो सबसे पहले टास्क के अंदर सेम प्रोसेस रिपीट करूंगी, इसको सबमिट करा दूंगी। दूसरे टास्क की बात करूं तो मुझसे कहता है कि लास्ट कॉलम में आपने क्या करना है, फॉर्मूला अप्लाई करना है कैलकुलेट करने के लिए price. Prices of the cell क्या है कि आपने एफ थ्री से एफ टेन तक यानी कि, अ, क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करना है यूनिट प्राइस से ताकि वो बराबर हो जाए टोटल प्राइस के। जैसे अगर हम फिफ्टी को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी से यहाँ पर तो वो वन थाउजेंड हमारे पास हो जाएगा। अब इसके लिए दो तरीके हैं। दो तरीके क्या है, एक तरीका ये है कि आप डायरेक्टली हर सेल के अंदर फॉर्मूला लिखते जाएं एंड then फिर उसको आप कंटिन्यू करें। एक आसान तरीका क्या है, आप ये सारे सेल सेलेक्ट करें। आपने सारे सेल सेलेक्ट कर लिए, यहाँ आए, यहाँ आने के बाद अब आप क्या लिखें, यहाँ पे फॉर्मूला लिखें। मैंने लिखा is equal to, is equal to के बाद हमें डी थ्री चाहिए तो मैंने डी थ्री से सेलेक्ट किया और डी थ्री को मुझे कहाँ तक मल्टीप्लाई करना है, पहले मैं इसको एक आपको सिंगल रॉ मल्टीप्लाई करके दिखाती हूँ, ई थ्री यानी कि डी थ्री को मुझे ई थ्री से मल्टीप्लाई करना है। सिंपल मैंने फॉर्मूला लिखा और मैंने इंटर कर दिया। मैंने जैसे इंटर किया आप देखें यहाँ पे कितना होगा, यहाँ पे फोर फोर्टी सेलेक्ट हो गया। अब फोर फोर्टी वहां तो आ गया, यहाँ पे तो कहीं कुछ नहीं आ रहा। तो अब क्या करें, इसको सिलेक्ट करें, कॉर्नर से यहाँ से इसको पकड़ें एंड पकड़ के खींच दीजिए। अब जैसे पकड़ के खींचेंगे एक फॉर्मूला से आपका सारा डेटा यहाँ पर कंपाइल्ड आउट हो गया। अब आप इसको अलाइन कर लें इस तरफ करके तो ये सारा का सारा एक जैसा आपके पास अलाइन हो जाएगा। अब क्या है, अब इसके अंदर कॉमन आपका जो है वो आना चाहिए क्योंकि ये जो है वो one thousand one twenty five है। तो यहाँ से सिलेक्ट करें, यहाँ से कॉमा लगा दें एंड जीरोस को यहाँ से आप जो है वो शिफ्ट आउट कर दें तो आपका इस तरीके से यहाँ पर ये कंप्लीट हो जाएगा। तो ये वाला जो हमारा टास्क था टोटल प्राइस वाला, ये भी क्या हुआ यहाँ पे कंप्लीट हो गया। तो इसके लिए आपने सिंपल काम करना है, इतने पोर्शन का स्क्रीनशॉट ले लें, इसको सबमिट करा दें दूसरे टास्क के अंदर। इसके बाद अगला टास्क है कि लास्ट रॉ के अंदर आपने क्या करना है, कैलकुलेट करना है sum of all the stuff. ठीक है, ई, इसमें डी इलेवन, ई इलेवन और एफ इलेवन का हमने क्या करना है, सम करना है। अब देखें डी इलेवन ये रहे, ई इलेवन ये रहे एंड एफ इलेवन ये रहे, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, इसका सम करना है। अब सम करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से इस पूरे को सिलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मूलाज में जाएं, आपको यहाँ पे ऑटो सम दिखेगा, इस ऑटो सम पे क्लिक करें, यहाँ से सम पे क्लिक करें, 290 इसका सम जो है वो टोटल आपके पास आ जाएगा। सेम बाकी की चीज़ों के लिए भी जो है वो आप अप्लाई आउट करें, 170 इसका सम हो गया एंड यहाँ से सेलेक्ट करके ऑटो सम करेंगे तो 4625 इसका सम हो गया। यहाँ पर आपकी जितनी भी डिटेल्स थी वो भी यहाँ पे कंपाइल्ड हो गई। इसका भी लीजिए एक अदद स्क्रीनशॉट, हमने यहाँ पे सम करना था तो मैंने सिंपल यहीं से इसका ऐसे स्क्रीनशॉट ले लिया ताकि थोड़ा अच्छे से नजर आ जाए। इसको पेस्ट करा दिया टास्क नंबर 3 में। अब क्या करना है अगले टास्क में, अगले टास्क में आपने, अ, जो भी रॉ है उसकी हाइट करनी है 20, ठीक है। तो रॉ की हाइट 20 करने के लिए सबसे पहले मैं इसको छोटा कर लेती हूँ ताकि नजर आए। इसके बाद क्या करेंगे, इन सबको करेंगे सिलेक्ट, सेलेक्ट करके करेंगे राइट क्लिक, राइट क्लिक करके देखें आपको ज़रा हाइट दिख रही है कहीं पे, मुझे फॉर्मेट सेल दिख रहे हैं। फॉर्मेट सेल में अगर आपको हाइट दिख जाती है तो काफ़ी अच्छी बात होगी, अदरवाइज फिर हाइट जो है वो हमें क्या करनी पड़ेगी, हाइट हमें ढूंढनी पड़ेगी, ठीक है। मैं स्टिल यहाँ पे भी क्लिक करके देखती हूँ कहीं हाइट का ऑप्शन अवेलेबल है मेरे पास, तो यहाँ पे तो मेरे पास हाइट का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। गेट डेटा वाले ऑप्शन से देखती हूँ, शायद हाइट का ऑप्शन जो है वो मिल जाए कहीं पे मेरे पास। तो ये भी डेटा से रिलेटेड आ रहा है, अच्छा कोई बात नहीं, हम यहाँ पे कहीं हाइट का ऑप्शन देख लेते हैं। फॉर्मेट टेबल एज में कहीं मिल रहा है। अच्छा जी, तो बड़ी जद्दोजहद के बाद हमें जो है वो यहाँ पे मिल गया है। आपने यहाँ से सेलेक्ट करना है, ये रहा फॉर्मेट, ये रहा रॉ हाइट। रॉ हाइट अब यहाँ पे दी हुई है 15, इसको करना है 20 और यहाँ से लेंगे इसका स्क्रीनशॉट। थोड़ी सी मेहनत लगी ज़रा ढूंढने के लिए एक्सेल के अंदर, लेकिन जो है वो मुझे आखिरकार मिल ही गया कि कहाँ पर जो है वो हमारे पास ये अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ से अब आप डायरेक्टली इसको कंसीडर कर लेगा। लास्ट में क्या करना है, बॉर्डर अप्लाई करना है टेबल पे, तो बॉर्डर भी अप्लाई कर देते हैं। लास्ट में इस पूरे को सिलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से जाएं फॉर्मेट करके डायरेक्टली ये वाला अगर आपने फॉर्मेट लगाना हो तो ये वाला फॉर्मेट लगा लें, वरना ये रहा आपका बॉर्डर और इसमें इस तरीके का एक थिक सा बॉर्डर जो है वो इसको अप्लाई कर दें। बॉर्डर का कलर दिया है अप्लाई करने के लिए, कलर लाइन दी हुई है, मैं थोड़ी सी रेड टाइप की लाइन जो है वो कंसीडर कर देती हूँ। कंट्रोल जेड करते हैं। अच्छा एक एक सेल करना पड़ेगा, इग्नोर करते हैं, ठीक है। इस तरीके से हमने क्या किया, ये जो आखिरी वाला टास्क था ये भी कर लिया। इसको भी क्या करते हैं, स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, सबमिट कराते हैं एम एस वर्ड की फाइल के अंदर अपने लास्ट टास्क के अंदर। तो हमारा ये टास्क भी यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आपसे मुलाकात करूंगी अगले वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त।